हेलो गाइज विल्कम बैक टू मैं यू व्लॉग तो आज नौरात्रा का सब्टमी है और हमने प्लान किया कि इवनिंग को हम लोग जाते हैं घूमने के लिए माता के दर्सन के लिए तो सबसे पहले हम निकल गए ढोंबी वली और ढोंबी वली मार्केट में जो क्राउड था आप देख सकते हो ना जादा क्राउड है पूरा मेले की तरह यहां पे लगा हुआ है तो देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा था यह सब कुछ तो बहुत दिनों के बाद आज फूल फैमले हम लोग निकले ते गूमने के लिए तो सोचा माता के दर्सन करते हुए हम लो करते हुए हम लोग निकल गए वहां से तो वहां से हम लोग निकले जहां पे भी माता का दुर्गा माता का पूचा हो रहा था वहां पे हम लोग गए उनके दर्सन किये तो दोंबी वली में हम लोग जस्ट घूमी रहे थे और वहां पे जहां पे भी पंडाल लगे में थे हम भूचर पर जा रहे थे थो आ जो hem लोग जा रहे थे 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 तो हमें पहला पंडाल लुड तो यहां पर मिला यहां पर हम लोग घूमते फिरते गए और फिर कि माता के दर्सं चिये ये मुंबई में हमारा फास्ट टाइम था कि हम लोग नौरात्रा में घूमने के लिए निकले थे तो यहां पे हम लोग को छोटे-छोटे पंडाल यहां पे बहुत सारी गली में बनाये जाते हैं आपको बहुत सारे पंडाल मिल जाएंगे छोटे-छोटे यह पंडाल ही मिल जाएंगे जहां Maista का पूजा किया जाता है और पूरे एरिया को बहुत ही सुंदर तरीके से सजाया जाता है तो वहां से हम लोग निकल गए और हम लोग चलते चलते थोड़ा आगे बड़े वहां पे हमें एक और चोटा सा पंडाल दिखा मूर्ती बहुत ही सुन्दर लग रही थी माता की जो प्रतीमा थी बहुत ही सुन्दर दिख रही थी यहाँ पे हम लोगों ने यहाँ पे दर्शन किये यहाँ पे दर्शन करने के बाद हम लोग चले गए गनेश टेंपल जो कि जस्ट फड़के रोड में ही आता है और वो बहुत ही बड़ा टेमपल है तो हम लोग वहाँ पे गए वहाँ पे भी माता का पूझा हो रहा था वहाँ पे भी हम लोगों ने माता का सिर्वात लिया और फिर निकल गए अपने घर को तो गईस आप्कमेंट करकी सरूर बताएंगा कि आपका दैस दुर्गापुजर कैसा भीत रहा हैं आप कहां-पहां ग्यों अपत्मी में किदर गे अस्ट वीडियो आपको कैसे लगी जरूर बताय्येह हैं यह पूरा जो वीडियो था वह वह दोंपी वली और फरके डोड का तो comment section में जरूर बताईएगा guys happy navratra to everyone bye bye